हाई दोस्तों उसकार वेलकम टू इनोवे टू जी एस नौली विताहकास आज के इस वीड़ों हम देखने वाले हैं मैं मैं फर्स्ट समस्टर का जो है टैम टेबल आ चुका है जिसमें की पॉलिटिकल साइंस ठीक है ध्यान रखेगा पॉलिटिकल साइंस का ये वीडियो होने वाले हैं तो बने रहेगा इस वीडियो के साथ और आज की इस वीडियों हम देखने वाले हैं जो है फश्ट पेपर जिसमें की आपको पास्चात या आधुनिक जो पॉलिटिकल ठीकर रहे हैं उनके बारे में क्यों से पूछा जाता है जैसे कि अरस्तू के बारे में हो गय हुगे हुगा उनना वप्लीटों के बारे में हो गया सुक्रात के बारे में हो गया इन सब कर्जों है दर्版 पूछता फिलस्पी किया तो इसी की साथ में सबसे पहले हम देखते हैं ज Jeśli किसका दिखते हैं प्लेटों का देखते हैं तो आज के कि इस सेरी में हम देखेंगे फिलेटो को लेकर ना तो प्लेटो का जन्म माना जैता है 427 48 28 साब पूर के आसपस इनके मृत्ति होती है 376 या 346 कहीं कहीं पर 348 भी देखना भी मिलता है तो आप जो है यह तालिस और दालिस लेकर चलिए गया ठीक है यहां पे चारसुअटाइस लेकर तीन सो और तालिस बीसे के आसपास लेकर आप चल सकते हैं है ना इसा कि अत्लिक उत्री की उस्टूर्श पूछा जा सकता कि सिस्टूर का स्वारी प्लेटो का जन्म कहां पर और कभ हुआ था सुकृरात के सिस और अरस्तु के गुरु होते हैं कौन पिलेटो तो पिलेटो क्या थे सुकृरात के सिस तरिकों की तरइने इसे तरइ कहा गया ईहां थो पूर्ण की संस्क्रिट कि यह लिए युव समीप वर्ती इजिना नामक दूइप में हुआ था इजी ना यह धिहान रखना है आपको एथेंस के इजिना नामक आईलेंड पर हुआ था उनका परिवार जो है सामन्त वर्ग सा सामन्त वर्ग से था अर्था मतलब कुलीन वर्ग या फिर आपके जमिंदार वर्ग या सब्सक्राइब हुझा न ह disruption दो अरिश्ट्रोंन और मता का नाम था पर आधिभाह संपना हुझा अुआ फोड़ी यह मतलब स्ल्थ एसना बड़े घर के जो है खांदानी लड़के इस तरह कह सामसा सकते हैं सु अब और में पम मृत्षितन के प्रवार नंतर के प्रति प्र जरूत है जब उनकी मृत्ती हुई तो यह क्या करने लगे प्रशात तंद्र के प्रति घिरणा जो हैं इनके मन में जागरित हो गई सुबिवस्थित धर्म की अस्ठापना पास्चाच जगत में सरोपरत्म सुबिवस्थित धर्म को जर्म देने वाला प्लेटो ही है कहने का मत अदेश्टों के समय में कभी को समाज में आदरडी अस्थान प्रापत उसके समय में कभी को वभदेशक मार्गदर्शकत था संस्कृति का रचक माना जाता था प्ल melhores के सिस्षका नाम अरस्तू तो तो अरस्तू का क्या मानना था खिए जगत स्वएम अनईकृति आता कविता सत्य से दो गुनी दूर है वह भाओं को उद्वेलित कर ब्यक्ति को कुमार्क गामी बनाती अता कविता अनुपयोगी है यह कभी कम है तो एक मोची से भी कम है तो यह कौन कह रहा है ध्यान रखेगा अरस्तु गह रहा है यानि कि अरस्तु की नजर में कविता की कोई भी महतु नहीं है जो कभी है वह एक मोची के समान है ठीक है तो यहाँ पर आप इस स्लाइड में हम देखने वाले है प्लेटो के क्रिटिया यानि को प्लेटो के जार कौन कौन सी किताबों की रचनाएं जैसे कि रिपबलिक है इस्टेट समयन है क्रीटो है अपॉलाजी है प्रोटे गोरा से इसमें सबसे परशित जो ग्रंत है यानि की जो बुक है वहां रिपबलीक है तो आपसे क्यूशन पूछा जा सकता है कि प्लेटो की कौन कौन सी रचनाएं है ना आते लिए उत्री में पूछा जा सकता है तो इस तरीके साब ध्यान रख सकते हैं रिपबलिक स्टेट्स मैं क्रीटो अपूलाजी प्रोटे गोरस देहां रखेगा फिर से मैं बोल ले रहा हूं प्लेटो की रचनाएं कौन कौन सी है रिपबलीक है इस्टेट्स मैं है और प्रइप जो जाएगा अब हम बात कर लेते हैं प्लेटो का दरसन जैसे कि प्लेटो का नयाए से संबंदित द आडस्थे संबंदित क्या द्सफिय रही है दारसनिक राज्जा के संदर में जो है इनका मत रहा है कि सक 9 अब प्लेटो का जो है साम्मेबद क्या है प्लेटो का सी छाव वेवस्ता को ले कर क्या तो इतने हैं तो इतनी हम देखने वाले है फिर से बता देना चाहता हो प्लेटो की कृटिया कौन को से भी अर रिपब्लीक एस स्टेट्स मायन है क्रीटो अप्लाजी हाओ प्रोटे गोरस है चाहित सबले आहां लिए यदियानि कि नियायकों सादर्सन दिया हैं कि रहे है का और सनब रहे हैकंड मे बटया है कि यह कराजा होना चाही इन्होंने चाहिए चैसरे दार्षन ग्राज्चा मैं विधर क्या होने चाहिए यानि कि मतलब क्या-क्या अगुण नहीं होने चाहिए और कैसा राजा होना चाहिए किस चीसे बचना चाहिए क्या करना चाहिए यानि कि पूरा पूरा जो है दार्षनिक राज्जा बनाकर यह प्लेटो छोड़ते हैं उसके बाद साम में बाद किया है यान इस तरह से भी आप देख सकते हैं तो यह लगूतरी की उस्टन पूछा जा सकता है या दिर्ग उत्री की उस्थन कहां पर है या उनका थोड़ा सा बाइक्राउंड हिस्टोरी और कहां के रहने वाले थे गुरू कौन है उनके सिस्ट कौन है उसके बाद जो है प्लेटो का जो कमेंट करिए टिपड़ी कीजिए प्लेटो का दर्शन क्या है फिलास्पी क्या है प्लेटो का न्याय सिध्धांत क्या है प्लेटो के न्याय सिध्धांत पर टिपड़ी कीजिए इन सब तरीके से क्यों से पूछा जा सकता है आप से तो प्लेटो का न्याय सिध्धांत का आ और अन्तों प्लेटों का नुसार बात कही जाती है बार-बार के भी नियाय के कानूनी परिभासन नहीं दी सकती है जो नियाय है कि इतना ही है कि मनुस अपने उन सब करतब्यूं का पालन करें जिसका पालन समाज के प्रयोजनों कि दृष्ट से किया जाना आवज से गए समाज और राज अपनी आव सकता हो तथा व्यक्तियों की योगताओं के अनुसार उनके लिए कुछ करतब्यों और धर्मों का पालन करने का नियम बनाते हैं इनका ठीक प्रकार से पालन करना ही क्या है नया है तो आप यहां पर देख जादा आदर्स वाद की बात करते हैं बहुत ही ज्यादा आदर्स वाद की बात करें बहुत ही ज्यादा नयतिक्ता यानि नहीं होता हो निया इस फॉल्ट नयतिक्ता बन जाता है नहीं नहीं वहां नयतिक्ता का रूप धारण करा देते हैं यानि कि नयाई को नयतिक्ता से होनों तो नय्तिक्ता क्या है सक्ष्ठा क्या है इस तरीके सीर जोडने की को शींच किये हैं आपको समझ च intelligence कैस्हां तो निया इंड़नां संसे जोडते हैं यह पर बता भी रहा है कि 목 Fairy करतब में बताये जाते हैं हैं धर्मों का पार wedding करने का नयम बनाये जाते यह Right ठीक से लोगज करें तो सब्सक्राइब नयम करें औहीं होता है तो कुछ बात यहां तक अभी हमको सब्वजमें आ गई होंगी तो चलिए स्टार्ट करते हैं थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं प्लेटों का और क्या नियाय का सिध्धान कहता है तो भाई प्लेटों के मता नुसार राज के चार गुड़ भी बताए जाते हैं कौन-कौन से जैसे कि बुद्धिमत्ता है साहसर सैयम है और न ध्यान रखेएगा प्लेटों के नुसार राज के चार गुड़ बताए जा रहे हैं ना कि न्याय के चार गुड़ बताए जा रहे हैं ध्यान रखेएगा इस बात को राज के चार गुड़ ना राज के चार गुड़ का मतलब राजा के चार गुड़ यानि कि राजा के पा स्थानिक वर्ग का गुड़ थका या क्या है और कहां रहता इस संब्ध में प्रेटों Как या उत्तर है कि अपने निश्चित अस्थानहें करतब्यों करना दूसरों के करतव्य शहेंम था च्छेपना करना ही द्यान है अता इसका दिखें तो सासक एडी बुद्ध्मत्था पूरवक अपना कारी करता है तो हुआन न्याई है और वह राज भी याई क्यों कि इतना क्योंकि इसका नागरिक कि अपने निश्चित अस्थानों में निश्चित कारी को पूरा कर रहा है तो इस से फ्राइड से इस फैक्ट को पढ़ने के बादों को यह समय में आ रहा है कि प्लेटों ने क्या किया राज के चार गुड़ बता है कौन कौन से बुधिमत्ता साहत सायम और नया तो यह बता पारी का जो गुड़ होता है और नया कहां पर रहता है या किसका है यह किसका जो है किसके अंदर यह होनी चाहिए तो अन्तमी यह बता रहे हैं नया जो है इसका जो निवास अस्थान है यानि नया किसके पास होता है तो यह बता रहे हैं कि हर एक मनुस्य का अंतर आत्मा ही क्या है पिफ है अगर हर आदमी कार्य करें तो वही दारण के विद्धि होगा है तो सुथ हो रहा है एगर सहीर तरीके से बुद्धिमत्ता का यूज हो रहा है तो क्या है निया है याँनि जरा अगर अपना राज़ सहीत कर रहा है hoc लाहस अर्थात आर्मी अपना काम सही से कर रही है सायम अर्थात जो बैपारी वर्ग है वह अपना काम सही तरीके से कर रहा है धार्मिक तरीके से कर रहा है तो वही क्या है अंत में यही तीनों मिलकर बनाते हैं क्या एक नयाय प्रिय राज्य तो उम्मिद करते हैं आपको इत प्रकास डालिया या टिपड़ी कीजी है ना ब्याख्या कीजी इस तरिके से क्यों पूछा जा सकता और पूछता भी है प्लेटो अरस्तु शुकराती तीन लोगों कि प्रेटो की विसीष्ताइ जो है कौनको सी होती है पहला है या आत्मा का गूड है इसे um जाणत्री ए मेरी अंतर आत्मा यह नहीं कहने method today है तो आहीं बातें ने आत्मा का संबंद मनुष्स की आत्मा से है तथा उसे बाहित जिगत के संदर में नहीं समझा जा सकता है या आत्मा का गुड़ है तो इस तरीके से यह बता रहे हैं इसमें आप अपने हिसाफ से भी कुछ और भी जोड़कर लिख सकते हैं या बता सकते हैं एक्जामने को एक्जाम में जबाब लिखेंगे तो किहने का मतलब सबकी अंतर हातमा एक है जैसे इतल अगर हम बाद करें कि अंतता जो आप आप न्याय में में जबाखको कोई गलत भही होती है यह असमंजश सोह तो आपको कहा जाता कहीं अपनी अंतर wine से पूछो तो वहाँ पर पूछने मतलब क्या है कि आपको सही और गलत का जो निर्ड़ा लेना हो अपनी अंतर आत्मा से लेना एक इनर कॉंसियस एक मतलब होता है अपना इनर भी होता है तो उसी को बोला जारा है यहां पर यहां पर नियाय का आत्मा गुड़ है यह सब के अ नहीं लिखना तो एक पॉइंट में भी आप बता सकती एक जामनों को कि यहां पर तो ल्यां मैंने लीखब दिया दूसरे कि राज की आंतरिक भावना राज की आंतरिक भाउना यह प्लेटों के निया प्रगर आती है कैसे नयाय राज का गुड़ है या उसकी आंत्रिक भावना भी है राज समस्थ कारिनागरी के भलाई के लिए कहता वही प्यत्तियों की समस्थ कम्यों को दूर करने का माद्दें भी है सीधी सीधी कहने के जो इनका सारां से सीधी बात हमक बताएं तो भी राज की बात हो रही इसका मतलब राजा की बात हो ही गई हना जब राज या राजा की बात हो मतलब एक ही है ना सासक या राज राज बादे गई है तो राजा का क्या है आंत्रिक गुड़ है या आंत्रिक भावना है क्यों भावना है क्योंकि जो राजा होता है वह अपनी लगार करता है इसलिए राज की आंध्रीख भावना है अतहम यह कह सकते हैं नयाए याने की जो डिर्टों का नयाई सिध्धांत क्या है राज की आंत्रिक भावना है इस तरीके peut-on कांसर दे सकते हैं तीसरा आते हैं कि आत्मा की अभिव्यक्ति फिर वहीं बात आ जाती है दो कहने का तरीका अलग-अलग है जैनि कि साध utilizar ONE है आप अहां पर बहुत की जा रहेगी आत्मा की अभिव्यक्त ही क्या है यानि कि दो हम अपने अस्त उत्मा की सरोत्तम अभिव्यक्ति ही क्या है नयाय है सीधी सीधी बात यहां पर थोड़ा का डिफकल्ट लेंग्वज लिखी गई यह किताबी लेंग्वेज है मैं आपको बता देना चाहता हूं कि आत्मा की अभिव्यक्ति का मतलब यह है कि कि जो कुछ भी सही है या ग पांगे है इसकी तो अभिव्यक्त कर देना ही क्या है यानि कि जो आत्मा है उसका जो संबंध्ववेवाइक न्याय से ही एठाथ कहने न्याय कला नहीं है यानि कि न्याय एक कला नहीं है जैसे कि और सारी चीजों को और सारे सब्जेक्टों को या और सारे फैक्ट को जो है हम कला मान सकते हैं या मानते हैं या मनाने की कोशिच की जाती है लेकिन यहां पर प्रेटो बताते हैं कि न्याय कला नहीं है क्यों कि प्र निर्प्यक्ट होता है क्यों निर्प्यक्च होता निर्प्यक्च होता है कि निया कोई कला की चीज नहीं नियाय क्या है निर्पेक्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष् कि बता से होता है नीए जो कुछ भी हम ग्यान अरजित करते हैं किसी कुछ भी क्या कथशने श्क've होता है कुछ कुछ कर रлов लक्ष्षि निर्दारित करते हैं लेकिन याक है बने एक निरव पीजिख्ष है तो इसलिए नहीं पर नियायक को प्लाह नहीं मानेंगे Ngay इसका आवास समाज है कि आवास समाज कोके ब्धुमत्त क्ईसका है यह जूरोस क्राहर्जा है जहाएं उसके बात हमने देखा कि जो सभी है दित्शा की यह थाहत है साहस का आवास क्या है आर्मी है सैनिक है सैयम का आवास क्या है बैपारी है तो न्याय का आवास क्या है आदर्स समाज ही क्या है उसका आवास है तथा यह सदगुड का प्रितिरूप है यानि कि जो सदगुड होगा वह न्याय प्रिय भी होगा तो न्याई का अवास अस्थान आधर समझता यापूर सद गुड़ का प्रित रूप है इसके चार गुड़ है बुद्धिमत्ता साहस अनुभव आज्ञापालन एमनुसासन आत्मसायम तथा आत्मनियंत्रन यहीं क्या है इसके चार क्या है गुड़ है ध्यान तकिएगा तो प्ल्ե՟ु को नुले के मुओले में नहीं होती है यानि कि राज की बात हो या मनुस्ञ था हो डोनम कोई अंदर नहीं है राज और राजा में कोई अंतर नहीं है राज़े की वाह को ही बाहरी अभिव्यक्तियां ही क्या है संस्थाइं यह वाई अंग यह मिकाई आदी यथा स्थान रहकर आंते चैतना पर नियंत्र तो इसे ही न्याय कहा जा सकता है ठीक ठीक मेरी बातें समय में आ गई होंगी चलिए बढ़ते हैं आगे प्लेटों के न्याय के सिद्धान के अंतर गथी सात्वां और अंतिम जो क्या कहते हैं विसेष्टा है वह प्लेटों के न्याय के दो रूप बताए जाते हैं प्लेटों के न्याय के दो कौन-कौन से परेटो के नयाया की दो रूप हैं पहला है Россone होता है दूसरा Sag gate जिसे कहते हैं पर सुसाइटल या समाजिक YouTube से और एक dlatego समाजी ग्रूप में नयाय समाज के विभिन अंगों उसके करतब्यों का पारिंद करता है समय के तीनों वर्लिश से कुछ पादक सैनिक सासक अपनी आउसकताओं के कारण एक होकर अपने निशित करतवियों का पारिण करते हुए समझती यानि के पूरी की पूरी समाज को बनाए रखते हैं बैक्तिता समाज के लिए इससे अच्छी कोई ब्यवस्ता नहीं हो सकती कि युए अपने कारियों को कहने का मतलब सिधा सिधा यहां पर यहां के प्लेटो करने आए के दो रूप होते हैं यानि कि समाजिक और बैक्तित तो समाजिक का मतलब यह हैं कि जब हम किसी प्रोफेशन में होते हैं जैसे कि हम एक टीचर हैं हम एक कुछ भी हैं कहने मतलब हैं तो अब हमारे टीचर होन ब्यक्तिगत मतलब हम पापा है यह मम्मी है मामा है या कुछ भी है मतलब ब्यक्तिगत जीवन में हम जो कुछ भी है अब पती होने के नाते हमारा क्या करतब है या हम जो है किसी के पुत्र है तो पुत्र होने के नाते हमारा क्या करतब है माहा होने के नाते हमारा क्या करतब है बेतिकत अपने जीवन में में रिष्टे में नात रिष्टे-दार और हमारे क्या करत फहें वहीं को प्लेटो बता रहें कि वैक्तिक तो इस तरीके से करें अब प्लेटो के निया इस द्धान्त को अब जो है एक बच्यानी मतलब एक बिद्वां सहाब आते हैं फोस्टर कि एक बिग्यान सहाबात मतलब एक कह सकते हैं एक इनीक जो है अपूजिट आते हैं उनका नाम मुता फोश्टर इनके नुसार प्लेटों के सामाजिक न्याय का विचार एक भवन निर्माड करने वाले सिल्पी जैसा है याने कि सामाजिक न्याय का विचार एक भवन और उस भवन को बनाने वाला एक सिल्प और यह कारीगर है जो कि प्लेटो है किसके अनुसार फोश्टर गए उस आर्गार प्रधान सिल्पी-व्यावास्तुकार भवन निर्माड के कारे में किसी प्लींटिना आने देने के हुए उन पर इस प्रकार के नियंदरन रखता है कि वे सामर्थ रखने पर भी अपने छेतर से बाहर ना जाएं सोधर्म का पालन करें तता समाज के सभी अंकों में सामंजस बनाए रखें नियाए का दूसरा रुख व्यक्तिक है प्रतिक ब्यक्ति में विचार भावनाय तता इच्छाएं पाई जाती है इनमें समन्नों बना रहना व्यक्तिक नियाए या मानवी शदगुड है यद तीनों है इस भात इन्याइज जहां एक और समाज में सामंजस अस्ताबित करने के कारण राज को एक सूत्र में पीरोने वाला समाज गुड़ है वह दूसरी और व्यक्तिका या सदगुड़ भी है क्योंकि वह मनुस्य के अध्यात्मिक संतुरन को ठीक बना कर उसे स्रिश्ट और स सिद्धान्त है तो इस लाइन को पढ़ने के बाद या इस वो समझने के बाद आपको यह क्लियर और कट समझ में आ गया होगा कि फोश्टर क्या बता रहे हैं कि अगर हम जो है समाजिक नयाए को एक भावन बना ले हैं ना इस तरीके से आप बना सकते हैं जैसा कि मैंने यह नहां पर बना दिया है अगर यह समाजिक नया है इसको आप समझ सकते हैं समाजिक नया यानि कि सोसल जस्टिस या एक घर है तो इस घर को बनाने वाला कौन है प्लेटों हैं तो इस घर को बनाने वाला प्लेटों यानिके सिल्पी हुए और उसी सिल्पी के अनुसार यह ची की सेम होनग यानि कि जो इस कह सकते हैं इस के सोसल जिस्टिस का जो आधारसिला है 江方 क्या है बुद्धि मत्ता है साहस सैयम है और नए इस तरह के से चार जो आधार तक तो बताये गए थे उसी के आधार पर यह पूरी के पूरी बिल्डिंग पूरा पूरा घर तयार होता है तो इन्हों कहते हैं कि क्या किया है उसी चीज को यहां पर भ्याख रैस करते हुए यानि काउमॆ को यहां को लगता नहीं है कि आ Over मैं कर सकते हैं ले नहीं को सब्सक्राइब टॉरा सब्द्द्दान्त की अलोचना नहीं कर देते हैं थोड़ा भई आये भी आता है कि प्लेटों के नियाय की आलोजना कीजिए पूचा जा सकता है तो पहली आलोजना की यूनान की ताथ काले परिश्चितियों के दृष्ट से उपयोगी होते हुए भी यथार्थ नहीं प्रतित होती है प्रोफेसर बारकर के उसार यह सब कोट करियेगा जरूर आप लो प्रोफेसर बार करके नुसार यह इनके अनुसार यह उनके अनुसार इस तरीके जब आपकुछ करते हैं तो इसका इंपक्ट एक्जामने कुछ जाद में पढ़ता है लगता है वह बिच्चा कुछ पढ़ा है तो यह इंप्रेस्यू जो करने वाली सकती होती है कि नहीं तो इसलिए यह कोई नहीं है और यह बैतिगत जीवन को जो है सौंधर बनाने का वैतिगत जीवन को अच्छा बनाने का एक कलपना मात्र है प्लीट दूसरा क्या है प्लीटों किन्याशिद्धान का दूसरा दोसिया है कि करतब को पर दान हमाना गिया है इसमें अधिकार कोई विचार ही नहीं है नियाय दिकार दोनों का विचार गया है इनके अनुसर के यह कारे पर बल देने से उसके अन्य योगिताओं का सुझ विकास नहीं हो पाता इस से ना तो मनुस्वाइब विकास होता है तो यह चीजें भी यहां पर मारिज कर सकते हैं जैसे जो आपने पढ़ा उसी को उलट कर देना है लिए जो आलोचना होती ह आप पलड़ देंगे तो प्लस हो जाएगा यानि कि आपने विसेष्थाएं पढ़ी उसी का अगर आप नेगेटिव लिख देंगे तो वह हो जाएगी आलोचना तो एक याद करिए चारव ऐसे भी हो जाएगा आलोचना के अंतर कर चौतिया और यह निकल करा थे प्लेटो हम लोग आगे पढ़ेंगे भई प्लेटों का दार्शनिक राज़ा क्या है इसमें मनोबैग्यानिक तत्तों की उपेच्छा की गई है कि सक्ति मनुस की मदांध बना देती है ना यानिकि जो सक्ति हो वह अंधा बना देती है कहने का मतलब पांचमा और अंतिम दूस या है क इसमें अधिकारों के कारण मनुस में होने वाले स्वभाविक संगर्सों के समधान की कोई व्यवस्ता ही नहीं यह पाँचवात दोस्किया है इतने अधिकार वह करन नोहीं होने वादी अधिकार कि किक जाता था जहां किसी के कम है उसके हो से जो होने वाले संगर्वों को लड़ाई जगड़ा मार पीट होगी उसी कोई वेवस्ता ही नहीं किया है प्लेटों इसलिए इस सारी चीज़े खाम यह निकल कर आती है प्लेटों के अंतरगत और यहां पर हमारा वीडियो भी होता है सम्माप आगे हम देखेंगे प्लेटों का आदर्स राज हना इस वीडि करेंगे और दूसरी बात क्या है कि आप इस वीडियो को जो है ना जो डबल में भी करके जब आप जाईएगा इस साम देने तो उस समय डबल कर सुन कर जाईएगा तो चीज़ें आपको दिमाग में बैठे रह जाएंगे क्यों क्योंकि आप पढ़ते हैं वह चीज दिमाग उच्छुरूर रहती है क्यों क्यों क्योंकि यह हम एक बात चीद्ग के हिसाब से यह वीडियों बना रहें ऐसा लगा है कि आप में हमारे सामने बैठे है आप और हम आपको समझा रहे हैं तो इस लिए इस वीडियो को चरूर देखिएगा पूरा देखिएगा इसकी मत साइन्स को है ना तो इस तरीके से हम जदा जदा चार से पांच वीडियो में पूरा का पूरा पूरा पॉल्टीक पॉल्टीक कवर कर देंगे फ़स्ट पेपर को मैं का उसके बाद फिर दूसरा के तीसरा फिर चोथा जैसा भी होगा आप कमेंट करके जरूर बताइएगा कि यह वीडियो आपको कैसा लगा और अगर अच्छा लगा तो प्लीज हमारे वीडियो को लाइक और सेयर अपने साथियों को जो कुछ भी मतलब करना चाहरा होगा यानि कि जो भी एक्जाम देना चाहरा होगा उसको सेयर कर दीजेगा और नए होंगे तो सब्सक्राइब कर दीजे का मिलते हैं ने शूडियो में तब तक लिए नमस्कार जहें बंदे मातरों झाल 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 झाल